हेलो दोस्तों बाद प्रिंट स्वागत आपके चैनल में आपसी टेग में आज में आपको बताऊंगा आज चैनल रिले को अल्ड कैसे करें और कैसे उस पर वी एपडी या कॉंट्रक्टर ऑपरेट करें जैसे की ड्राइव वी में हम थ्री वायर कंट्रोल वायरिंग करते हैं वैसे ही बिल्कुल तो उसमें डाइग्राम में भी है और प्रैक्टिकल भी है तो दोस्तों फूरा वीडियो देखे समझे और सीके कुछ नया अगर वीडियो आपको पसंद आता है तो प्लीज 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 लाइक शेयर औ खीराम में थोड़ा बहुत मैं आपको पता देता हूँ जैसे पता या आपको किसी भी रिले या contactor में सबसे पहले उसका एक supply पुएंट को हम लिंग तार Nink कर लेते हैं अ को जैसे मैंने नेगेटव में लिंक कर देंगे कि जैसे कि यह देख रहे हैं हमारे पास चार रिले हैं चारों को मैंने लिंग कर दिया है वैसे हमें जरूरत दो रिले की पड़ेगी बहुत इजी डाइग्राम है देखते ही समझ जाएंगे आप अगर समझे नहीं आता है तो प्रेक्टिकल भी है देख लें वीडियो पूरा देखें और पसंद आने पर लाइक शेर और सब्क्राइब जरूर करें अब आपको एक अनो पॉइंट है जो रिले का पीछे अनो पॉइंट होता इसमें अनो यह की होता इसलिए वाल्डिंग में दिक्कत आती है इसलिए हम यहां पे दो रिले यूज करेंग अख़ेंगे प्निंग करेंगे प्लस पॉजिटिव जो कि अब हम इसमें सप्लाई नहीं देने आ कि बहुत इज़ी डाइगराम है कि यह आप जैसे देख रहे हुंगे पलस वन पलस टू पलस ट्री पलस यह सब अलग लग लीडे वन पलस का मतलब पहली डिले डूब्स का म पॉर पलस का मलब चौती रीले तो इस सब चार रीले हैं हमने पहले का एनो से लिंक कर दिया है पन पलस यह पॉजिटिव सिंग्नल है अब इसी के पैरलल में हम एक एनो स्विच लगाएंगे यह एनो स्विच अन बटन और इसी को हम वापस रीले के कॉमन पॉइंट से लिंक करेंगे रीले के कॉमन पॉइंट से लिंक कर दिया अब इसी में हम सीरीज में एक एन सी पॉइंट लगाएंगे यह लगाता है हमारी वाइरिंग डायग्राम कंप्लिट हो जाता है यह हमने एन सी स्टॉप एन सी स्टॉप बटन लगा दिया यह सी दा चॉइस वर्ल्ड पॉजिटिव में देंगे हम नेगिटिव ने पहले दे दिया था यह अब स्टॉप में जाएगा चॉइस वर्ल्ड पॉजिटिव प्लस तो यह हो गई डॉल स्टार्टर सौरी डॉल भी कह सकते हैं वैसे कोई दिक्ट जैसी बात नहीं है ओल्डिंग रिले ओल्डिंग आठ चैनल रिले ओल्डिंग कैसे करें यह हमारा SMPS हो गया है चॉइस वर्ल्ड SMPS करें अब यहां पर दिक्ट यह आती कि इसमें नो यह की होता है तो हम इसको करते हैं बाकि दूसरी जगह यूज नहीं कर सकते हैं तो इसके लिए सब्में करेंगे इसके पास वाली जो रिले हैं वह यूज करेंगे इसको हम एन가요 तूम्स में यानि दूसरी रिले को लिंग कर दी अब जैसा ही पहली वाले रिले-इसको आउल्डिंग सप्लाइ देंगे दूसरी वाली बांटमेटिक क्चाब चालो हो जाएगी को और इसमें हम उपर वी अब्डी पगेरा कनेक्ट कट रखते हैं एनो जैसे मैं एक छोटा सा एक्जाम्पल और बता दूँ आपको जैसे मान लो यह हमारे पास एक वी अब्डी है पूरा वीडियो देखें दोस्तों इसमें पीचे वी अब्डी से पैक्टिकल भी बताया हुआ है मोटर चला के बताई हुई है मोटर का कॉमन और एस वन मान लीजिए अब ट्राइव कॉन सा उससे कोई फरक नहीं पड़ता है कोई भी एक टर्मिनल ले लीजिए यहां से हम मोटर का जो कॉमन स्वारी वी अब्डी का कॉमन है वो तो नमर रिले के कॉमन में देंगे देंगे यानि टू सी इसे वी एक डिका कॉमन पॉइंट है टू सी इसको कॉमन में देंगे और S1 को N O में देंगे अब जैसे हम अन करेंगे तो ट्राइब डारेक्ट अन हो जाएगा वाल्डिंग सप्लाइ मिल जाएगी अल्ड हो जाएगा जैसे त्री वायर कनेक्शन करते हम ट्राइब में प्रोग्रामिंग करते वैसे ही बिल्कुल तो वीडियो अगर आपको अच्छा लगे तो प्लीज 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 भी लाइक शेर और सब्क्राइब जरूर करें कॉमेंट वाक्स में अपनी राय जरूर दे तो यह हमारा हाट चैनल होल्डिंग रिले होल्डिंग डाइग्रा पूरा हो चुका है अब यहां पर मैंने वीडिय यूज लिया आप कॉंटक्ट वगएरा मोटर डारेक्ट यूज कर सकते हैं कुछ भी कर सकते हैं अगर रिले पर यूज करना चाहिए अगर आप कार्ड में कोई पैनल में डालक डारेक्ट ओल्डिंग सिस्टम तो यह बहु कि अखिए, इन हुआ कि अखिए, इन हुआ कि अखिए। झाल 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 झाल